कानपूर मेट्रो डिपो में ट्रेक पे दोड़ी कानपूर मेट्रो प्रमुख सचिव ने किया निरिचण 15 नमबर को होगा आगला ट्रायल प्रमुख सचिव अनिल कुमार गर्ग एमडी कुमार केशों ने शुक्रवार को पॉलिटेकनिक स्थित मेट्रो डिपो का निदे छड़ किया इस दोरान उन्होंने गुजरास से आई मेट्रो ट्रेन भी देखी प्रमुख सचिव ने उत्तरप्रदेश मेट्रो रेल कार्पोरेशन के एमडी कुमार केशों से मेट्रो के ट्रेल रण की डेट पूछी तो एमडी ने पंदा नॉम्बर को उन्हें ट्रेल रण के लिए आमंतित किया कानपुर मेट्रो ट्रेंच सुक्रवार को डिपो की ट्रैक पर दोड़ती नजर आई आपको बता दें कि IIT से मोती जिल के बीच 9 किलो मीटर का ट्रैक तयार है सिंग्नल लगाने का काम भी पूरा कर लिया गया है ऐसे में UPMRC अब में ट्रैक पर ट्रैल शुरू करने जा रहा है टेस्टिंग के लिए कई सेंसर भी लगाए गए है गुजरात के साउली प्लांट से मेट्रो के तीन कोच पिछले मा आए थे बाद में तीन कोच और आ गए पहले आए कोचों की टेस्टिंग शुरू कर दी गई चार दिन पहले डिपो के अंदर बने 650 मीटर के ट्रैक पर ट्रेन को चलाया गया था ट्रेन ने 15 किलोमेटर की रफ्तार से 6 राउंड पूरे कर लिये थे कानपूर वास्यों को कब तक मेट्रो में सफर करने का मौका मिलेगा मैं यह कहूंगा बहुत जल्दी और बहुत जल्दी का मतलब यह नहीं कल लेकिन हम लोग बहुत जोड से लगे अब सोचिए अब नवब पंधरा नॉमबर को दो साल होंगे पंधरा नॉमबर 2019-2021 तर और अभी अमरी ट्रेन है जिसको अभी हम लोग डेली टेस्ट कर रहे हैं इसको टेस्टिंग कह रहे हैं क्योंकि हमको ट्रायल करने हैं अभी आडियसो को मिनिस्ट्री आफ रेलवे ट्रायल करती है तो हमको वो कि आज की डेट जो है वो पंधरा नॉमबर है उसको करने के लिए हम लोग इसको ट्रेन को ट्रेस्ट करें लगातार अपने ट्रेस्ट्रेक पर कर रहे हैं एक दो दिन में शायद आपको उपर भी दिखाई देगी चलती है क्योंकि हमको नप्टे किलोमीटर तक चलाकर कानपुर वासियों कब तक मतलब कित्ते वी और इन समय उतिजार करना पड़ेगा मेटरों के लिए सब लोग द्वाएं करिए हम दो जितनी अल्दी कर दें एंड ऑफ दसंबर कोशिश करें वसे जन्वरी टार्गेट है आप पूछ रहे हैं मैं भी घुशूं कि एंड ऑफ सफर करने का मौका मिलेगा